करेले पोशक तत्वों से भरपूर होता है करेले में फाइबर, प्रोटीन, विटामिन सी, कैल्शियम, मैगनीशियम, पोटेशियम और फोस्फोरस अधिक मात्रा में पाए जाते हैं इसके अलावा करेले में कैलोरीज और कार्ट भी पाए जाते हैं अधिकतर लोग करेले की सबजी बना कर खाते हैं तो कुछ लोग करेले का जूस बना कर भी पीते हैं वैसे तो करेले का सेवन किसी भी समय किया जा सकता है लेकिन रात में करेले को न खाने की सला दी जाती है इस वीडियो को अंग तक जरूर देखिएगा क्योंकि आज हम आपको बताएंगे कि आखिर रात में करेला क्यों नहीं खाना चाहिए अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी तरह जानकारियों से भरी विडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो चलिए विस्तार से जानते हैं कि आखिर रात में करेला क्यों नहीं खाना चाहिए पचने में समस्या रात में करेला खाने से यह सही से डाइजिस्ट नहीं हो पाता है इसलिए करेले को दिन में ही खाने की सला दी जाती है दरसन करेला अमलकारक होता है ऐसे में रात के समय इसे पचाना मुश्किल हो जाता है रात के समय हमारा पाचन तंत्र कमजोर हो जाता है ऐसे में रात को करेला आसानी से नहीं पच पाता है पाचन को भेतर बनाए रखने के लिए रात में हलके खाद्य पदार्थों का सेवन करना चाहिए पेट में दर्द रात में करेला खाने से व्यक्ति पेट दर्द की शिकायत कर सकता है दरसल रात में करेला आसानी से पच नहीं पाता है इसकी वज़ा से गैस और एसिडिटी बनने लगती है ऐसे में पेट में दर्द, एंठन और मरोड पैदा हो सकती है अगर रात में करेला खाने के बाद पेट दर्द हो तो समझ जाए कि यह करेले की वज़ा से ही हो रहा है शरीर का तापमान बढ़ना आयूर्वेद के अनुसार करेले की तासीर बेहत गर्म होती है ऐसे में अगर आप रात के समय करेला खाते हैं तो इससे आपके शरीर का तापमान बढ़ सकता है शरीर का तापमान बढ़ने से आपको एलर्जी, तवचा चकत्ते और फोड़े फुनसिया आदी समस्याएं हो सकती है इसके साथ ही रात में करेला खाने से पेट या सीने में जलन भी महसूस हो सकती है गैस बन सकती है रात में करेला खाने से शरीर में वाद दोश बढ़ सकता है जब शरीर में वाद दोश बढ़ता है तो कई तरह के रोग पैदा होने लगते है इसमें गैस बनना भी एक है इसलिए कहा जाता है कि अगर रात में करेला खाया जाता है तो इससे गैस बन सकती है और खटी डकार आ सकती है इसलिए आपको रात में करेला खाने से बचना चाहिए बच्चों के लिए नुकसान दायर रात में करेला खाने से बच्चों को नुकसान पहुंच सकता है रात में करेला खाने से बच्चों में डाइरिया और उल्ती की शिकायत देखने को मिल सकती है इसलिए बच्चों को भूल कर भी रात के समय करेला नहीं खिलाना चाहिए करेले के बीज भी बच्चों के लिए नुकसान दायक हो सकते है हमें उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी विडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करे अपने दोस्तों के साथ शेयर करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा धन्यवाद